रिश्ते पैसों के मोहताज बिल्कुल नहीं होते, क्योंकि कुछ रिश्ते मुनाफे तो जरूर नहीं देंगे आपको, लेकिन लाइफ में पूरे जीवन भर आपको जो है वो अमीर जरूर बना देंगे। कहने का मतलब है यहां पर इस बात को बहुत अच्छे से समझिएगा। और मेरा पर्सनली ये मानना है कि लाइफ में ना पैसा सब कुछ तो होता है, लेकिन परिवार के लिए नहीं। कहने का मतलब है लाइफ में ऐसा टाइम आपके लाइफ में जरूर आएगा जहां पर अगर आपके पास पैसा नहीं भी रहेगा ना, फिर भी मेंटली सपोर्ट जो है वो आपका परिवार अगर आपके साथ खड़ा रहे किसी भी मुसीबत में, तो आपको लगेगा कि पैसा से भी ज्यादा कीमती जो चीज मैंने कमाया लाइफ में ना, वो है परिवार। तो परिवार का इंपॉर्टेंस क्या है ये चीज आप समझिए, रिश्ते किसको बोलते हैं, ठीक है। और कहीं आपको झुकना भी पड़े ना, मान लो आपकी गलती नहीं भी है, अगर फिर भी आप झुकते हो और उस रिश्ते को निभाते हैं, तो आपसे बड़ा इंसान भी लाइफ में कोई नहीं है। क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा देना, ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और आज शनिवार है, आज यही बोलूंगा कि शाम को हो सके तो दो से अढ़ाई से तीन घंटे का एक लाइव क्लास मैं आपको दूंगा, पूरा चक्रवृद्धि ब्याज के ऊपर, पूरा डिटेल में, ठीक है। और आज कवर करने वाले हैं First February के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट प्रैक्टिस सेट जो है आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद जो है success key98 जो आपको गूगल के प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही दे सकते हैं, ठीक है, ताकि एग्जाम से पहले आप सभी जज कर पाओ कि आप स्कोर कितना कर पा रहे हैं। और तीन सौ उनचास वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ हर एग्जाम का टेस्ट आपको दिया जाएगा, ठीक है। और तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है हमारे सामने, पर्डी यूबी यह एक स्टेडियम है, यह स्टेडियम का उद्घाटन जो है वह किस राज्य में किया गया है यह आपको बताना है। और यह किया गया है आपका पर्डी यूबी यह नाम का जो स्टेडियम है इसका उद्घाटन किया गया है आपका अरुणाचल प्रदेश में। और वहां के जो, अ, मुख्यमंत्री हैं जो खांडू साहब, उन्होंने ही इसका उद्घाटन किया था। और अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? बीडी मिश्रा। और कैपिटल तो वो है आपका ईटानगर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, हाल ही में जो सांभर झील है, सांभर झील राजस्थान में, उसमें किस जीव की खोज की गई है ये आपको बताना है। Which organism has recently discovered in Sambhar Lake in Rajasthan? और वो जीव है आपका ई कोली, एक प्रकार का ये कीड़ा है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इसकी खोज की गई है सांभर झील में, जो आपका राजस्थान में पड़ता है। और राजस्थान का कैपिटल आपका जयपुर, और वहां के राज्यपाल है कलराज मिश्रा, और सीएम कौन है तो वो है आपके अशोक गहलोत। अगला प्रश्न हमारे सामने है, दूसरा यानी भारत का दूसरा ऑल वुमेन पोस्ट ऑफिस यानी महिलाओं के लिए जो है वो पोस्ट ऑफिस पाने के लिए कौन सा शहर तैयार है? यानी कहने का मतलब है यहां पर औरतों के लिए, महिलाओं के लिए दूसरा पोस्ट ऑफिस जिस राज्य में खुलेगा, जिस शहर में खुलेगा, उस शहर का नाम क्या है? अब आपके दिमाग में आ रहा होगा भैया पहला शहर कौन सा है जहां पर यह पोस्ट ऑफिस महिलाओं के लिए खुला था। तो पहले आप ये क्लियर कर लो कि क्वेश्चन में पूछ रहा है आपका दूसरा, तो पहला खुला था आपका नई दिल्ली में और दूसरा खुला है आपका मुंबई में, ऑप्शन नंबर आपका डी। और महाराष्ट्र का राजधानी आपका मुंबई है। महाराष्ट्र के सीएम कौन है तो सभी को पता है उद्धव ठाकरे, और राज्यपाल तो भगत सिंह कोश्यारी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, दुनिया का सबसे मेडिटेशन सेंटर यानी सबसे बड़ा ध्यान केंद्र जो है वो कहां पर उसका उद्घाटन किया गया है 28 जनवरी को, और इसका उद्घाटन किया गया है आपका हैदराबाद में। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, अपने आप में ये क्वेश्चन इतिहास बन गया है, क्योंकि क्वेश्चन में बोल रहा है दुनिया का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र हैदराबाद में जो है इसका उद्घाटन किया गया है 28 जनवरी को। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य की पुलिस ने इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर 108 पदक से वहां की पुलिस को सम्मानित किया गया है? कहां की पुलिस को? तो जम्मू एंड कश्मीर के पुलिस को, ऑप्शन नंबर आपका ए, ठीक है। और आप सभी को पता है जम्मू एंड कश्मीर के जो उपराज्यपाल है उनका नाम क्या है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू, ये आपको याद रखना है। और लद्दाख का तो राधा कृष्णा माथुर। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि फेमबोसा फेमबोसा क्वेश्चन ये वाला काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा आप सभी। फेमबोसा के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है ये आपको बताना है। अब एक बार आप देख लो फेमबोसा का फुल फॉर्म है क्या। Forum of forum of election management bodies of South Asia, ये आप फुल फॉर्म याद रखना, forum of election management bodies of South Asia. और इसके नए चेयरमैन जिसे नियुक्त किया गया है उनका नाम है आपका सुनील अरोरा। आप सभी को पता है भारत के वर्तमान इलेक्शन कमिश्नर भी कौन है? सुनील अरोरा ही है, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक उपन्यास है बलवा, इसकी रचना किसने की है ये आपको बताना है। और इसकी रचना की गई है मुख्तार अब्बास नकवी के द्वारा, ऑप्शन नंबर आपका डी, मुख्तार अब्बास नकवी जी के द्वारा जो है बलवा की रचना की गई है। ठीक है, ये क्वेश्चन याद रखिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। अगला प्रश्न हमारे सामने बहुत इंपॉर्टेंट, आज के क्लास में जितने भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं, आप बोल सकते हो फरवरी का पहला दिन ही काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से भरा पड़ा है। लिख कर रख लो, एग्जाम में ये क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में बनेगा। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कोबे ब्रायंट जिनका हाल ही में निधन हो गया है वह एक प्रसिद्ध क्या थे? अब ये क्वेश्चन जान लो, हाल ही में इनका हेलीकॉप्टर जो है ना वो क्रैश कर गया, ठीक है, एक्सीडेंट होने के वजह से जो है इनका निधन हो गया। और बहुत सारे star player, football cricket player जो है इनको श्रद्धांजलि दिए हैं खेलते समय, बहुत बड़े प्लेयर थे ये। और एक बात और चर्चित क्यों है, जिस हेलीकॉप्टर में ये यात्रा कर रहे थे ना, उस हेलीकॉप्टर में इनकी तेरह साल की बेटी भी थी, उनका उसका भी निधन हो गया। तो क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट बनता है, बहुत चर्चा में रहे हैं ये अभी हाल फिलहाल में। और यह एक बास्केटबॉल खिलाड़ी है, एग्जाम में याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में इस क्वेश्चन को घुमाकर कैसे पूछेगा, एक बास्केटबॉल खिलाड़ी है जिनका हाल ही में निधन हो गया, नाम क्या है? तो आप क्या बोलोगे, कोबे ब्रायंट। ठीक है, अगर एग्जाम में पूछ दे कोबे ब्रायंट जिनका हाल ही में निधन हो गया वह क्या खेलते थे, तो आप क्या बोलोगे, बास्केटबॉल खिलाड़ी थे। अब एग्जाम में यह भी पूछ देगा वह किस देश से खेलते थे, तो आप क्या बोलोगे, अमेरिका से खेलते थे। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, नई दिल्ली में जो विश्व पुस्तक मेला 2020-22 में होने वाला है, उस देश में कौन से देश है जो सम्मानित अतिथि होगा 2022 के विश्व पुस्तक मेला में? कौन सा देश जो है वो सम्मानित अतिथि होगा? तो वो देश है आपका France, option number D. Which country will be the guest of honour at the New Delhi World Book Fair 2022? और कौन सा देश होगा? तो वो है आपका फ्रांस। और फ्रांस का कैपिटल क्या है? तो वो है आपका पेरिस। वहां का मुद्रा यूरो या फिर सीएफपी फ्रैंक। और राष्ट्रपति कौन है वहां के? इमानुअल मैक्रोन। अगला प्रश्न हमारे सामने, सिनेमा में उत्कृष्ट योगदान के लिए बाफ्टा जो अवार्ड है वो किसे प्राप्त किया है, यानी किसे दिया गया है? और ये अवार्ड दिया गया आपका एंडी सर्किस को, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सरकार ने एयर इंडिया में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी बेचने के लिए बोली आमंत्रित की है? अब आप सभी को पता है एयर इंडिया भी जो है भारत सरकार बेच रही है। और एयर इंडिया के सीईओ कौन है? प्रदीप सिंह खरोला। ठीक है, देश का कंडीशन बहुत खराब चल रहा है, आहिस्ता आहिस्ता बहुत चीज बेचा जा रहा है। और आप सभी को मैं बता दूं, एयर इंडिया का जो है 100% हिस्सा जो है उसकी नीलामी करने की बोली जो है वो भारत सरकार लगा दी है। तो एक तरफ से बोल सकते हैं बहुत खराब न्यूज है, क्योंकि सरकार को काम करना चाहिए, ये सब जो है वो देश की प्रॉपर्टी है। अब तो सभी कुछ बेच देंगे तो इसका तो सॉल्यूशन निकलेगा नहीं। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारतीय रेलवे को किस वर्ष तक, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट ही है, भारतीय रेलवे को किस वर्ष तक 100% बिजली पर स्विच करने की उम्मीद है? 2024 तक। कब तक? 2024 तक। अगला प्रश्न हमारे सामने है, नाबार्ड ने वित्त वर्ष 2020 और 21 के लिए प्राथमिकता क्षेत्र के तहत उड़ीसा के लिए एक क्रेडिट क्षमता, वो क्षमता कितने करोड़ रुपए है वो अनुमान लगाया है, आपको बताना है। और वो देगा कितना? 90,000 से कुछ ज्यादा पैसा, राउंड फिगर में आप बोल सकते हो 90,000 करोड़ रुपए उड़ीसा को। और एक बात और, नाबार्ड के चेयरमैन कौन है? तो आप बोलोगे नाबार्ड के चेयरमैन है भैया आपके हर्ष कुमार भनवाला। और उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक और गवर्नर गणेशी लाल और कैपिटल आपका तो वो है आपका भुवनेश्वर। अगला प्रश्न हमारे सामने है, तमिलनाडु ग्रामीण बैंक के साथ विलय करने वाले तमिलनाडु के दो ग्रामीण बैंक के साथ सफलतापूर्वक संचालन को किसने एकीकृत किया है?
और ये एकीकृत किया गया है टीसीएस के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। और आज का आपका पहला क्वेश्चन अंतिम क्वेश्चन से निकल कर आ रहा है, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री, राज्यपाल और तमिलनाडु का राजधानी, ये तीन चीज आप सभी को कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो। और इसका पूरा PDF टेलीग्राम पर शेयर कर दिया गया है, तो वहां से आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। सो अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का भी ख्याल रखिएगा। सभी को good morning, have a great day. चलिए।